Hello friends, welcome to hemanshis world. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस चॉकलेट केक की रेसिपी। ये चॉकलेट केक हम बिना अंडे के बनाएंगे, बिना oven के बनाएंगे, बिना कंडेंस मिल्क के बनाने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस ये चॉकलेट केक है। ये देखिए, रेसिपी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी, let's start it. तो फ्रेंड्स, ये केक बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली ली है पीसी हुई चीनी। तो यहाँ पे थ्री फोर्थ कप के करीब मैंने पिसी हुई चीनी ली है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप के करीब दही और यहाँ पे मैं ज़्यादा खट्टे वाले दही का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो ये चीनी और दही को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक बार क्रीम कर लेंगे आपस में। ये देखिए, इस तरीके से विस्क की सहायता से इसको अच्छे से मैंने क्रीम कर लिया है। देखिए, अब इसके बाद इसके अंदर हम वन फोर्थ कप के करीब ऑयल डाल रहे हैं। आप चाहें तो ऑयल की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे जो ऑयल है ये फ्लेवरलेस ऑयल लिया है, तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और क्रीम कर लेंगे। ये देखिए, ऑयल भी मैंने मिक्स कर लिया। अब इसको हम छन्नी रख देंगे इसके ऊपर और इसके बाद इसके ऊपर डालेंगे हम डेढ़ कप के करीब मैदा। तो ये देखिए, नाप के मैं डेढ़ कप के करीब ले, मैदा ले रही हूँ मेजरिंग कप से। इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वन टीस्पून के करीब बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून के करीब मैंने इसके अंदर बेकिंग सोडा डाला है। साथ में मैं इसके अंदर दो टेबल स्पून के करीब डाल रही हूँ कोको पाउडर, क्योंकि आज हम चॉकलेट केक बना रहे हैं। और इसके अंदर मैं एक चुटकी के करीब नमक डाल रही हूँ। नमक नमक डालने से जो चॉकलेट है उसका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है, तो इसलिए मैंने जो इसमें है एक चुटकी के करीब नमक डाला है। अब इसको हम छान लेंगे सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से। छानना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, इससे जो केक है वो अच्छा सा स्पंजी बनता है, लाइट केक बनता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक कप के करीब रूम टेम्परेचर पे मिल्क ले लिया है और थोड़ा-थोड़ा दूध हम डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। एक बार में सारा दूध मत डालिएगा और एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स कीजिएगा। ये देखिए, सारा दूध मैं एक बार में नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा करके हम डालेंगे। तो कंसिस्टेंसी आप देख लीजिएगा, पूरा दूध नहीं भी लगता है कई बार। तो ये देखिए, मैंने इस, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अच्छी फ्लोई कंसिस्टेंसी वाला जो है केक बैटर बन गया है। थोड़ा सा दूध दो से तीन चम्मच के करीब रह गया है हमारा, तो इसको हम हटा देंगे। अब इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक छोटे चम्मच के करीब वनीला एसेंस और ये इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारा केक बैटर बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार हो गया है। अच्छी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी वाला केक बैटर है, इसके अंदर लम्स भी बिल्कुल नहीं होने चाहिए। चलिए अब Cake tin को तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक राउंड Cake tin लिया है। आप चाहे तो घर में अवेलेबल कोई स्टील के भगोने में भी केक बना सकते हैं। इसमें मैंने ऑयल लगा दिया है हल्का सा और चारों तरफ फैला देंगे ऑयल को। इसके बाद मैदा डाल देंगे एक चम्मच के करीब और इसको चारों तरफ घुमा लेंगे। एक्स्ट्रा मैदे को हटा देंगे, इससे जो हमारा केक है आसानी से निकल आएगा और बटर पेपर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद इसके अंदर हम देखिए इस तरीके से केक बैटर डाल देंगे, बीच में डालिएगा और चारों तरफ ये अपने आप फैल जाएगा।
देखिए कितना अच्छी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी वाला बैटर है, इससे बहुत ही अच्छा स्पंज बनता है। ये केक बैटर मैंने डाल दिया है, हल्का सा टैप कर लेंगे इसको और इसको अब बेक करेंगे हम इस कढ़ाई में। यहाँ पे मैंने एक मोटे पैंदे की कढ़ाई ली है, इसमें नमक बिछा दिया है एक कप के करीब, ऊपर से स्टैंड रख दिया है इस तरीके से। आप घर में अवेलेबल कोई भी स्टैंड रख सकते हो। इसके बाद मैं Cake tin डाल दूँगी इसके अंदर और इसको हम ढक के मीडियम टू लो फ्लेम पे कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये केक हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से बेक हो गया है। कम से कम 30 मिनट लगे इसको बेक होने में। तो अभी इसको निकाल के हम ठंडा कर लेते हैं। चलिए अब इसको डेकोरेट करने के लिए हम क्रीम बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए 200 ग्राम के करीब मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट ली है और यहाँ पे मैंने इस कंपनी की कंपाउंड चॉकलेट ली है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, अगर आपको चाहिए तो वहाँ से आप परचेज़ भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कंपाउंड चॉकलेट के अंदर दो चम्मच के करीब बटर डाला है और इसको हम माइक्रोवेव में मेल्ट कर लेंगे। आप चाहें तो डबल बॉयलर पे भी इसको मेल्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एक बड़ा बाउल लिया है, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब विपिंग क्रीम। यहाँ पे जो मैं विपिंग क्रीम यूज़ कर रही हूँ ये नॉन डेयरी विपिंग क्रीम है। ये देखिए इस तरीके की non dairy whipping cream easily market में अवेलेबल है। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। ये ऑलरेडी मीठी है तो मुझे इसमें चीनी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास जो विपिंग क्रीम है वो मीठी नहीं है तो आप उसके अंदर शुगर पाउडर ऐड कर सकते हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो इसको हम अच्छे तरीके से विप कर लेंगे। स्टिफ पीक आने तक आपको विप करना है। साथ में फ्रेंड्स जो मैंने चॉकलेट मेल्ट करके रखी है वो हल्की सी ठंडी भी हो गई है, तो मैं थोड़ी थोड़ी चॉकलेट इसमें डालती जाऊंगी और ये जो है हम बहुत ही टेस्टी जो है चॉकलेट क्रीम बना लेंगे। यहाँ देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैं सारा जो चॉकलेट है वो मेल्ट किया हुआ वो डाल दूँगी। याद रखिए क्रीम में जब आप ये चॉकलेट डालें तो आपका चॉकलेट जो है रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। गरम गरम मेल्ट की हुई चॉकलेट को एकदम क्रीम में मत डालिएगा। तो ये देखिए इसको हम लगातार फेंटते जाएंगे और ये जो है ये थोड़ी देर में ही विप हो जाएगी अच्छे तरीके से। इसमें थोड़ा सा मैं वनीला एसेंस भी डाल रही हूँ, वन फोर्थ चम्मच के करीब। ये देखिए ये थोड़ी देर विप करने के बाद ही अच्छे से जो है विप हो जाती है और ये बहुत ही सॉफ्ट टेक्सचर वाली क्रीम बन जाती है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी चॉकलेट क्रीम बनती है। अगर फ्रेंड्स आपकी ये अच्छे से विप नहीं हो रही है तो थोड़ी सी देर फ्रीज़र में रख दीजिए, उसके बाद दोबारा विप कीजिए, बहुत ही अच्छे तरीके से विप हो जाएगी। यहाँ देखिए फ्रेंड्स हमारा केक भी अच्छे से ठंडा हो गया है, तो इसको हम टिन में से निकाल लेते हैं और देखने में ही बहुत ज़्यादा यम्मी लग रहा है ये चॉकलेट केक। और इसको मैं उल्टा लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा स्पंज आया है, ये टिन में से भी आसानी से निकल जाता है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी ये केक बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। ये देखिए कितना सॉफ्ट टेक्सचर आया है, जाली कितनी अच्छी बनी है और ये बिल्कुल इवनली बेक हुआ है, कहीं से क्रैक नहीं हुआ है। काफ़ी सारे लोग शिकायत करते हैं कि उनका जो केक है वो क्रैक हो जाता है, टूट जाता है जगह जगह से। तो ये देखिए बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा नहीं हुआ है, बिल्कुल इवनली बेक हुआ है। इसको मैं दो पीसेस में कर लेती हूँ बीच में से। जब आप इसको दो पीसेस में करें तो केक अच्छे से ठंडा होना चाहिए।
मैंने केक को कम से कम आधे एक घंटे के लिए ठंडा कर लिया था और ये देखिए जाली कितनी अच्छी आई है केक में। स्पंज बहुत ही अच्छा बना है। तो चलिए इसको अब हम डेकोरेट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ी सी क्रीम लगा दूँगी टर्न टेबल पे और इसके ऊपर पहले हम एक पीस रखेंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर शुगर सिरप डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल पानी ले लिया है आधा ग्लास के करीब। इसके अंदर दो से तीन चम्मच के करीब मैं चीनी डाल रही हूँ। पिसी हुई चीनी डाली है और इसको हम जो है इसके ऊपर डाल देंगे। शुगर सिरप डालने से फ्रेंड्स जो आपका केक है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट रहता है और जब आप इसको खाते हो डेकोरेट करने के बाद तो आपका केक जो है वो हार्ड नहीं लगता आपको। तो मैंने अच्छे से शुगर सिरप को डाल दिया है और इसके बाद मैं इसके ऊपर ये हमारी डिलीशियस सी चॉकलेट क्रीम डाल रही हूँ। देखने में ही बहुत ज़्यादा यमी लग रही है। ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी, इसको अच्छे से हम जो चारों तरफ फैला देंगे। और इसके बाद आप चाहें तो choco चिप्स भी डाल सकते हैं अंदर, मैं नहीं डाल रही हूँ, सिंपल ही रख रही हूँ। इसके बाद दूसरी लेयर भी हम लगा देंगे और इसके ऊपर भी शुगर सिरप मैं लगा रही हूँ। शुगर सिरप से सोक करने से फ्रेंड्स जो बाज़ार में जो पेस्ट्रीज़ मिलती हैं वैसा सॉफ्ट आपका घर में भी केक बनेगा। तो ये डालना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, थोड़ा सा ही डालना है, बहुत ज़्यादा ओवर नहीं डालना है। इसके बाद देखिए ये हम क्रीम से पूरे केक को ढक देंगे। और मैंने इससे पहले आपको बिना टूल्स के क्रीम से सजाना सिखाया है केक को। तो अगर आपको देखना है कि बिना टूल्स के हम जो है केक को अच्छे से कोट कैसे कर सकते हैं तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैंने लिंक दे रखे हैं उन वीडियोस के। तो ये देखिए आप इस तरीके से इसको बिल्कुल स्मूथली इसको कोट कर दीजिए। और आज जो है मैं डेकोरेशन भी आपको बहुत ही अलग स्टाइल में बताने वाली हूँ, बहुत ही सिंपल डेकोरेशन बताने वाली हूँ, लेकिन जो डेकोरेशन है वो करने से ऐसा लगेगा कि आपका केक जो है बेकरी में बना हुआ है। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है इस तरीके का डेकोरेशन करने में। ये देखिए बहुत ही अच्छी क्रीम है, ये बहुत ही स्मूथ क्रीम है, इससे अच्छे से आप जो है केक को डेकोरेट कर सकते हो। तो यहाँ मैंने अच्छे से केक को कवर कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ इस तरीके से एक चम्मच ले रही हूँ और चम्मच की सहायता से जो है हम इसके ऊपर इस तरीके से पैटर्न बना देंगे। ये आजकल जो है बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। तो इस तरीके से देखिए सॉल कर दीजिए और बीच तक ले आइए इसको। और ये देखिए इस तरीके से ये सिंपल सा पैटर्न बनाया है मैंने चम्मच से, लेकिन बहुत ही सुंदर लगता है ये देखने में। अब इसको आप अलग-अलग स्टाइल में जो है डेकोरेट कर सकते हो। मेरे पास यहाँ पे दो इस तरीके से चॉकलेट सिगार्स पड़े हैं। ये जो रोल्स हैं ये आसानी से मार्केट में अवेलेबल है और मैं थोड़ी सी सिल्वर बॉल्स भी लगा रही हूँ इस पर, ये भी मार्केट में इजीली मिल जाएंगे। मैंने सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप जाके चेक कर सकते हो, ऑनलाइन भी घर पे मंगा सकते हो। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सिल्वर बॉल से भी इसको सजा दिया है।
डेकोरेशन फ्रेंड्स आप अपनी चॉइस के हिसाब से अलग तरीके से भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चेरीज़ भी लगा दी हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी हमारा केक बनके तैयार हो गया है। लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल। चलिए मैं आपको इसको काट के भी दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट केक है और बहुत ही डिलीशियस केक है। इसका जो चॉकलेट का फ्लेवर है, कलर है, वो भी बहुत ही प्यारा आया है। ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस केक को घर पे एक बार तो। और I hope आपको ये टेस्टी डिलीशियस बिना अंडे के, बिना oven के बने हुए चॉकलेट केक की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करोगे और अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा।
तो I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक का बटन क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
फ्रेंड्स, इसके अलावा और भी टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ देखनी है तो मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई हैं केक्स की, चॉकलेट्स की, स्नैक्स की। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में लिंक्स भी दिए हैं, प्लीज़ चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।